नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ करते हैं। खबर jharkhand से है, जहां जिंदा जला दी गई सत्रह साल की अंकिता के मर्डर की जांच को लेकर अब हंगामा और बवाल भी तेज हो गया है। अब से थोड़ी ही देर पहले फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज की टीम सबूत जुटाने के लिए अंकिता के घर पहुंची। FSL की टीम जब अंकिता के घर सबूत जुटा रही थी आ, उस वक्त की ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि अंकिता को 23 अगस्त की सुबह जिंदा जला दिया गया था। अब प्रशासन ने फॉरेंसिक टीम को आठ दिन बाद मौके पर जांच के लिए भेजा है, जांच के लिए उन्हें जाने के लिए कहा गया। तो सवाल ये उठता है कि क्या आठ दिन बाद सबूत बचे होंगे? क्या फॉरेंसिक टीम को कुछ मिल पाएगा? अंकिता केस में सरकार और प्रशासन पर लापरवाही के लगातार आरोप लग रहे हैं। लोगों में, परिवार वालों में गुस्सा है, रोष है। और अब जब FSL की टीम वहां पहुंची है तो इतनी देरी से टीम क्यों पहुंची? टीम को वहां पहुंचने में आठ दिन का वक्त क्यों लग गया? अब इसको लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। तो ये दो तस्वीरें आपके सामने। पहली तस्वीर उस जगह की जहां जब अंकिता सोई थी तो उस पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी गई और अब इस पूरी घटना के आठ दिन बाद फॉरेंसिक की टीम मौके पर पहुंची हुई है, सबूत जुटाने की कोशिश कर रही है। लेकिन इन सभी कोशिशों के बीच सवाल ये कि क्या अब आठ दिन के बाद FSL की टीम को यहां पर कोई पुख्ता सबूत मिल पाएगा? और दूसरी तस्वीर उस मासूम अंकिता की आप देख रहे हैं जिसका कसूर सिर्फ इतना था कि उसने शाहरुख से दोस्ती करने से, उससे फोन पर बात करने से मना कर दिया और शाहरुख ने इस बात का आ, बदला कुछ इस तरह से लिया कि जब आधी रात को अंकिता अपने घर में सो रही थी तो खिड़की से उसके ऊपर पेट्रोल छिड़का और फिर उसे आग लगा दी। आ, आ, फिर आनन फानन में अंकिता को इलाज के लिए रिम्स भर्ती कराया गया और अगर रिम्स की बात करें तो पांच दिन तक वो अस्पताल में जिंदगी और मौत के बीच लड़ती रही, जूझती रही। और फिर ये दुखद खबर आई कि अंकिता हमारे बीच नहीं है। लेकिन आ, मरने से पहले अंकिता ने मजिस्ट्रेट के सामने बयान दिया था। उसमें उसने ना सिर्फ शाहरुख का नाम लिया था बल्कि छोटू का भी नाम लिया था और अब इस मामले में दोनों की गिरफ्तारी हो चुकी है। लापरवाही के साथ साथ ankita murder case में साजिश के भी अब आरोप लग रहे हैं। बीजेपी ने jharkhand की सोरेन सरकार पर अंकिता के गुनाहगारों को बचाने की साजिश रचने का आरोप लगाया है। बीजेपी ने कहा है कि मुख्यमंत्री के करीबी DSP Noor Mustafa ने आरोपी शाहरुख और नईम उर्फ छोटू को बचाने की कोशिश की। एक के बाद एक कई साजिशें रची गई। एफआईआर में नाबालिग की उम्र 18 साल लिख दी गई, जबकि अंकिता की जो उम्र है वो 16 साल है और 18 साल गुनहगारों की उम्र इसलिए लिख दी गई ताकि जो सजा है वो कम हो। एफआरआई एफआईआर की बात की जाए तो एफआईआर में पहले ही एक आरोपी का नाम लिखा था।
की एज लड़की के नाबालिग को 16 साल दिखाया, एफआईआर में 19 साल। दो लड़कों का नाम बता रहे थे, एफआईआर में पहले एक ही लड़का का नाम लिखा था। फिर जब इस प्रकार की कोई घटना होती है, मरीज हॉस्पिटल में होते हैं, तो डाइंग डिक्लेरेशन होता है मजिस्ट्रेट के सामने, उसको ऑथेंटिक माना जाता है। लेकिन आखिर प्रशासन ने मजिस्ट्रेट को लेकर के डाइंग डिक्लेरेशन क्यों नहीं कराया? ये तो साफ है कि अपराध की बच्ची मर जाएगी तो अपराधी बच निकलेंगे। इन लोगों ने बचाने की अपराधियों को कोशिश किया। कल भी हम गए थे, उसके परिवार में पता चला शाहरुख के कोई बड़े भाई है, घर वालों को धमकी दे रहे, केस उठा लो नहीं तो फिर नतीजा बुरा होगा। और मैं तो इसलिए कहता हूं कि 120 बी के तहत मुस्तफा के ऊपर भी केस मुकदमा होनी चाहिए, उनके केस दर्ज होनी चाहिए। और जहां शाहरुख और जहां छोटू खान जेल में है, वही उनका स्थान होनी। देखिए, संदिग्ध तो मैंने कई केसों के बारे में बताया, क्यों डीएसपी के बारे में, एक मोहाली के केस में भी, एक संथाल है शिकारीपाड़ा में, उसके केस के बारे में भी हमने बताया भी। और अभी जो रिसेंट घटना है तो उसमें से जो अपराधियों को संरक्षण देना, तो उनके संरक्षण में सब यहाँ अपराधी पाल पोसते हैं। एक प्रकार से जिला ही वही चला रहे हैं। जब एसपी उनके विरोध में शिकायत करते हैं तब सीनियर ऑफिसर उसके विरोध में कोई कार्रवाई नहीं करते हैं, तो आप समझ सकते हो। यानी यहाँ जो प्रशासन है, पुलिस प्रशासन है, मुस्तफा ही चला रहे हैं। सरकार में बैठे हुए लोगों का उनके वो सर पर हाथ हो तो काय को वो डरेंगे।
तो सुना आपने, DSP Noor Mustfa के खिलाफ मोर्चा खोलने वाली बीजेपी ने आरोप लगाए हैं और साथ ही सवालों की भी बौछार कर दी है। अब आपको बताते हैं कि इस पूरे केस में आखिर DSP Noor Mustfa का रोल क्यों सवालों के घेरे में है। दरअसल बीजेपी का यह आरोप है कि घटना के बाद DSP Noor Mustfa ने एक्शन नहीं लिया, डीएसपी ने कम्युनल भेदभाव किया और आरोपी शाहरुख को बचाने की कोशिश तक की गई। बीजेपी आरोप यह भी लगा रही है कि DSP Noor Mustfa आदिवासी विरोधी हैं और उनके भी पीएफआई से कनेक्शन है। Noor Mustfa पर आरोप है कि उन्होंने नाबालिग अंकिता को बालिग बताया। 17 साल की अंकिता को एफआईआर में 18 साल का दिखाया गया ताकि आरोपियों को कम सजा हो। अंकिता को जिंदा जलाने वाले शाहरुख और नईम पर एक्शन में बहुत देर हुई और परिवार की बार-बार की जा रही शिकायतों को नजरअंदाज किया गया। अगर इन शिकायतों को नजरअंदाज नहीं किया जाता, पहले ही एक्शन लिया जाता, तो शायद अंकिता हमारे बीच होती।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।